Knowledge by ARUN SIR YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे हम डिस्कशन करने वाले हैं, जो कि है टैबलेट और स्मार्टफोन योजना से संबंधित। जो कि 2020 में जो छात्र थे, जो 2020 में जो सेकेंड ईयर में थे, उनको ज़्यादातर स्टूडेंट्स को टैबलेट बढ़ चुका है। बचे हुए जो छात्र हैं 2021 के जो छात्र हैं, उनके लिए यह सूचना है, यानी कि जो सेकेंड ईयर में जो छात्र हैं तथा जो 2022 में जो फर्स्ट ईयर में जो छात्र हैं, उनको क्या करना होगा, इसी की पूरी डिटेल्स हम इस वीडियो में बताएँगे। ये देखते हैं, एक लेटर जारी हुआ है, देखिए पर लिखा हुआ है, प्रेषक संयुक्त निदेशक राज्य व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ अलीगंज की तरफ से एक लेटर को जारी किया गया। किसको किया गया? समस्त मंडल संयुक्त निदेशक को, समस्त प्रधानाचार्य प्रबंधक को, जो आ, जो प्राइवेट आईटीआई के प्रधानाचार्य और प्रबंधक हैं उनको लेटर भेजा गया है। और समस्त प्रधानाचार्य राजकीय, यानी कि जो राजकीय आईटीआई हैं, जो प्राइवेट आईटीआई हैं, सभी लोग को यह लेटर भेजा गया है। इसमें देखिए लिखा हुआ है, स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना के संचालन के लिए उपयोग किए जा रहे डीजी शक्ति वेब पोर्टल में उपलब्ध छात्र छात्राओं को डाटा को एडिट, अपडेट तथा नए छात्रों को डाटा को अपडेट करने की प्रक्रिया के संबंध में, यानी कि जो वर्तमान समय में पढ़ रहे हैं जो छात्र, उन्हीं के डाटा को अपलोड करना है। जो स्टूडेंट छोड़ दिए हैं उनको, उनके डाटा को अपलोड नहीं करना है। इसी के बारे में इस लेटर के बारे में बताया गया है। देखिए इसमें लिखा हुआ है कि कृपया उपरोक्त विषय निदेशक प्रशिक्षण एवं सेवा आयोजन उत्तर प्रदेश लखनऊ के पत्रांक 240 आब्लिक निदेशक कैंप 2022 दिनांक इक्कीस नौ दो हज़ार बाईस पत्र की छाया प्रति समस्त संलग्नों सहित का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें। उक्त के क्रम में आपको अवगत कराना है कि दिनांक इक्कीस नौ दो हज़ार बाईस को यूपी डेस्को के साथ हुई वीसी में दिए गए निर्देशानुसार केवल प्रशिक्षणरत अभ्यर्थियों का डीजी शक्ति पोर्टल पर अपलोड किया जाना है, यानी कि जो केवल प्रशिक्षणरत हैं, यानी कि जो प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं उन्हीं के केवल डाटा को अपलोड करना है। अतः राज्य व्यावसायिक परीक्षण और परिषद द्वारा माह दिसंबर 2021 में द्वितीय चरण में ऐसे परीक्षार्थी जिनका डाटा डीजी शक्ति पोर्टल पर अपलोड नहीं हुआ है, वह सत्र 2020 में द्वितीय वर्ष एवं सत्र 2021 के एक वर्षीय तथा दो वर्षीय व्यवसाय के प्रथम वर्ष में परीक्षार्थियों को जो डाटा वेरीफाई कराया गया था यूपी डेस्को द्वारा किए गए क्रम में शून्य मानते हुए शून्य मानते हुए एस पोर्टल पुनः सत्र अगस्त 2021 दो वर्षीय पाठ्यक्रम के परीक्षार्थियों को डाटा संस्थान एवं नोडल प्रधानाचार्य राजकीय प्रशिक्षण संस्थान के माध्यम से वेरीफाई नॉट वेरीफाई किया जाना है। यह प्रक्रिया निम्न प्रकार और करनी है, यानी कि इसमें यह साफ साफ लिखा हुआ है, यानी कि आप अगर पिछले वर्ष फार्म भरे हुए थे उस फार्म को शून्य मानते हुए, यानी कि उस फार्म को कैंसिल कर दिया गया है, आपको कॉलेज पर जाके पुनः फार्म करना, पूरा फार्म भरना होगा और उन्हीं उन्हीं स्टूडेंट्स को भरना है जो अध्ययनरत हैं, यानी कि जो यानी कि जो पढ़ाई कर रहे हैं, जो और सेकेंड ईयर में एडमिशन ले चुके हैं, अपने स्कॉलरशिप को रिन्यूअल कर रहे हैं, यानी कि जो पढ़ाई से लगे हुए हैं, यानी पढ़ाई कर रहे हैं वर्तमान समय में, उन्हीं छात्रों को वो कॉलेज के द्वारा वेरीफाई किया जाएगा, यह आदेश दिया गया है। उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण बात यह ध्यान में रखनी है कि जो 2021 में बहुत से बच्चों के स्टूडेंट ने फार्म कॉलेज पे सबमिट कर दिया था 2021 में जो बहुत से बच्चे जो फार्म भर चुके थे कॉलेज पे जमा कर दिए थे, वो सारे फार्म को कैंसिल कर दिया गया। अब नए चरण से नई प्रक्रिया के तहत पूरा कॉलेज पे फार्म भरवाया जाएगा। सबसे ज़रूरी बात है कि कॉलेज पे आपका सेकेंड ईयर में एडमिशन होना चाहिए, क्योंकि उसके साथ फ़ीस रिसिप्ट को लगाया जाता है तथा एडमिशन फॉर्म को लगाया जाता है, फिर एक टैबलेट का फॉर्म मिलता है, उस फॉर्म को भरना होता है, है तभी आपको वो कॉलेज वेरीफाई या नॉट वेरीफाई करके आगे की प्रक्रिया को बढ़ाएगा। आ, और जो 2022 में जो छात्र हैं, यानी कि जो स्टूडेंट्स अभी एडमिशन लिए हैं 2022 में, यह जब प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी, यह प्रक्रिया कंप्लीट होने के बाद जैसे ही 2021 वाले स्टूडेंट की जो कि द्वितीय वर्ष में है, जो अभी पढ़ रहे हैं यानी सेकेंड ईयर में है, हैं, इनकी प्रक्रिया कंप्लीट होने के बाद 2022 वाले स्टूडेंट्स की प्रक्रिया सामने आएगी तथा इनके भी छात्रों को डाटा को वेरीफाई और नॉट वेरीफाई किया जाएगा। इसलिए सभी छात्रों से निवेदन है कि जो सेकेंड ईयर में छात्र हैं अपने कॉलेज से संपर्क करें और अपना टैबलेट का फॉर्म जल्द से जल्द भर के कॉलेज पे जमा कर दें। नहीं तो ज़्यादा दिन ज़्यादा दिन का मौका नहीं दिया गया, ज़्यादा लेट करेंगे तो आपका टैबलेट पाने से वंचित रह जाएंगे। ये देखिए पूरा प्रक्रिया यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, उपरोक्त व्यवस्था संस्थान स्तर से परीक्षार्थियों को वेरीफाई नॉट वेरीफाई सेव किए जाने के लिए उनतीस सात से सात दस को रात्रि बारह बजे तक उपलब्ध कराई जाएगी। यानी कि आप सात दस तक अपने फार्म को भर सकते हैं या यह डेट आगे भी बढ़ सकती है। वो कैसे क्या करना है वो कॉलेज वाले के साइट पे सब कुछ दिखाता है। इसलिए जो अध्ययनरत छात्र हैं वो अपने कॉलेज से संपर्क करें, यानी कि जो 2021 में थे, 2021 में इस समय सेकेंड ईयर में गए हुए हैं, सेकेंड ईयर के छात्र उनका फार्म भरा जा रहा है, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट का फार्म जो है बाद में भरा जाएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें तथा अधिक से अधिक शेयर ज़रूर कर दें।